ताजा अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और साथी बेल आइकन को दबाएं जिस जुनत मुद्हा है वह हमारे पास लिए है उसके बीडर्च और और संचाइटी राज में बच्चे हैं जब सरकार हल निकालना चाहेंगे परिशानी हाँ पर इस बात की है कि हमारे पूरे सरकारी तंथर में ब्रश्टाचार इतने ज़्यादा जड़ों तक घुस गया है कि उनको इन बेरोजगार 400-400 बच्चों का जो दर्द है वो दिखाई नहीं दे रहा मैं आपको एक उधारान देना चाहूंगे जब इनका आउट्सोर्स के बचों का जब सचिवाले के सामने धर्ना था बहुत ही शांति पूर्न धर्ना था अराम से सब लोग बैठे हुए थे उनमें से एक या दो उनकी मेडम है सीमा सिदिकी और एक दो बच्चों को महा सचिवाले में अंदर बुलाया गया बात करने के लिए महाँ पर एक महिला थी उनका नाम था रेखा और वो ऐसे अपना चेहरा अपने चुन्नी से चुपाई हुए थी मैंनों को देखा मैंनों से बात करी तो उन्होंने मैंनों को पूछा कि आप यहां पर क्यूं है मुझे मालूम नहीं था क्योंकि सभी नॉमल बच्ची थे एक एसेड़ अटेक शर्वाइवर थी तो उन्होंने मेरे को बताया कि अभी फरवरी में एक इन्होंने बड़ा माधियम से यह कहा कि हम लोग अटी ऐसेड़ अटेक सर्वाइवर्स को नोकरी देंगे और इन महिला को ढूंडा गया जो तहरत उन में रहती है उसके बाद इनको ढूंडा गया और इनको एक पोस्टर महिला बना दिया गया कि देखो यह रेखा जो है एसेड़ एक और यू बहुत हो Project an श्रेयर करने के लिए सिर्चार पशार करते जिर उसके बाद उनकी पीचार जार्वी नुकुरित Star कर कि वह बी उनकी छुट गई और दो महाने यहां पिर 25 10.1 5e invention ब इसम Apps और इंहां ने किंगल लिए और हुदे बरेखार्याल जिने उनसे खढ़े कर लिए आपके पास इपक्र नहीं है तो इस बाहर बैठे हुआ है ये इनकी समस्या नहीं हैं समस्या आपकी है या तो आपके जो सरकारी अधिकारी वो इतने बिगड़ेल हो चुके हैं कि वो आपकी ने सुन रहे हैं या आप इतनी गड़बडियां कुछ कर रही हैं कि आपके साथ वो लोग काम नहीं करना चाहरे हैं तो नोकर शाहा और सरकार के बीज जो कोडिनेशन होना चाहिए काम करने का वो इस समय बिलकुल खत्म हो चुका है और यह सबसे बड़ी समस्या है इस समय जो आउट सोर्स पर जो बच्चे बैठे हों आप यह देखिए कि अभी मैं आज अखबार पढ़ रही थी तो मदन कोशिक जी कहते हैं कि जिस भी कि अधिकारी को जहां लगाया जाएगा उसको वहां काम करना पड़ेगा तो भाई यह साड़े तीन साल हो गए अभी तक जो सरकारी के अफसर और जो मंत्री होते हैं उनके बीच में आप आस्ता कोडिनेशन नहीं बना पाए चलिए कम से कम जाते हुए साल ही बना लीजिए लेकिंगे मुझे लगता है कि जो चैक अधिकारीयों के अपर होना चाहिए वो चैक सरकार उनको पर नहीं कर पाए पर साठे 19 लोग चाहिए तो जागना तो पड़े गई अगर अर्च नावी साल में भी सो जाएंगे तो मुझे लगता है फिर तो सद्दियों तक सोते ही रह जाएंगे ना खाने की समस्या भाइन दिक्कत होए ना पानी है ना सोचाले कहां तो नारे करती ही सरकार की अच्छ मुट्बाद बारत करनी की बाद करती है। वहां पे 400 बचे उनके साथ बैठे उठे की समस्या है तो कहने के एक एकां से बढ़ा के लेगा है तो उससे भी लोग काताकी से लोग खोड़ी छोल के वाज़े हैं। देखिए मैंने आपको अभी बताया कि जब सचीवाले के सामने इन बच्छों का धरना था तो बहुत ही शांती पूर्ण धरना था। कहीं कोई हला नहीं था कहीं कोई नारेवाजी नहीं थी चुपचाप सब लोग बैठे हुए थे मैं भी उस धंड़ने में बैठी हुई थी और अगने दिन मैंने अकबार में पढ़ा कि आप नेताओं के उपर मुकदमा जो बहापर बैठे हुए थे उसमें दस के उपर ना लगा रहे हैं यह धरना मतलब उनको धरने को आप नाजाय से वो कर रहे हैं कि आप यहां पर महारी फैला रहे हैं तो आप यह समझे यह समय दन शीलता की हद है मेरको बहुत हरानी होई जब मैंने अपना नाम अगवार में देखा कि मेरें पर भी मुकदमा और और सारे अब कोई सुचना इसकी नहीं है मुझे अकबार के थ्रू ही पता चला और बागादा नाम के साथ मेरा मेंशन था कि उमा से सोधिया के ओपर बीद मुकदमा और बाकी 30 बच्चों के ओपर और मुकदमा अब मुझे इतना दुख हुआ आप येकिन मानेंगे उस धरने परद परसेंट वो काट लेते थे और मतलग भगा आपे लगाए कि छपान सो अठावन सो या च्छाजार रुपे उन लोगों को मिलते थे और वो भी सिर्व दो या तीन महीनन सब लोगों को मिले आप ये बताए चैना रुपे के तंखा लेने के लिए कोई महिला चमोली से आई ह हुई है को मनुसियारी रुद प्रीयाक से आई हुई है और रही बात ये क्यों हम उनको धना घंले के लिए सुधायान है दे मैं तो हाज जोड़ती हूँ कि आप उनको मुकदमे ना करें यही बहुत सरकार के समेदन शीलता होगे कि आप उन पर कम से कम कोविड एक्ट के मुकदमे ना करें करोना को सरासर सरकार ने इस समय जनता को डराने के लिए हतियार बनाया हुआ है आप एक चीज मुझे बताइए कि जब यहां पर जो इनका बीजेपी का जो कारियाले होता है उनका जब हवन चल रहा होता है महां पर मुख्य मंत्री और भगत सिंग बंसीदर भगत जी और यह स सरासर कोविड नियमों की धजियां उड़ाते वे दिखाए देते हैं उनके ओपर कोई मुकदमा नहीं होता जब कंगना रानोत के खिलाफ यह लोग पुतला देहन करते हैं प्रदेशन करते हैं तब इनके कारेकरता हो पर कोई कोई भी उनके ओपर मुकदमा नहीं होता लेक अब देखते रहे हमारे साथ आज के मेहान उमस्त शोद्या आप आधी के प्रदेश प्रगता इनों बेबाग अपनी बाद रखी खासकर पार्टी के रहनी पर चल्चा किया जिस तरह के से कारकार्णी को लगा बहुत सिक्ट उने बोशना कर दिया कि बहुत सिक्ट लोगों के अब देखते रहे हमारे स्रमिक मत के खास प्रगाम आपकी पैचान नमस्का